बोले भाई आपको क्या चाहिए एक मैगी देना भाया और कुछ चाहिए पर्सनल लोन जी अभी अजा सकते हो अरे लोन क्या मैं तुमको ट्वेंटी करोर प्लस प्रोडक्स और सर्विसिस दे सकता हूं भाया मेरी वह भाई खड़ी है उसकी इंशॉरंस करा सकते हो इंशॉरं क्या हुआ तुम लोगों को इतने सर्प्राइस क्यों है इसके आयती चोड़ी सी डुकान पे लोन, इंसॉरंस, मेडिसिन, ग्रोसरी, टिकर्ट, सब कुछ भी करा है अच्छा तो मेरी गल्फरंड का नैस्विक बड़े भी आ रहा है तो उसके लिए ज्वेलरी और देसिस मि मेरे पास यूपोस दर डिजिटल मॉल है क्या जी हां बनाएं अपनी दुकान को हर चीज की दुकान और बेची अपनी कस्टमर्स को 20 करोर से भी जादा प्रोड़क्शन सर्विसेज थू ग्लोबल गार्नर्स, यूपोस दर डिजिटल मॉल क्योंकि अब सब का बिजनस है अ अपना बिसनस, जादा जनकारी के लिए कॉंटाक करें तो आप किस चीज का अंतजार कर रहे हैं आज ही बुक करें यूपोस दर डिजिटल मॉल और बेचिए 20 करोर से भी जादा प्रोड़क्शन सर्विसेज क्योंकि अब सब का बिसनस है अपना बिसनस हो सकता है और तेरी दुकान हर चीज की दुकान हो सकती है साधा जानकारी के लिए कॉंटाक करें क्या हुआ भाई क्या सोच रहा है भाई सोच रहा हूं यह मॉल में अगर अपने खुद के दुकान ले ली तो तुझे पता भी है इस मॉल में कितनी महेंगी दुकान होगी भाई कोई बात नहीं मेरे पास थोड़ी बहुत सेविंग्स है और बाकी की लोन ले लूंगा चल मान ले अगर तुने यहाँ पर दुकान खरीद भी ली लेकिन तु अपनी शॉप में विक्रेगा क्या और तुझे गैरेंटी है कि तेरी शॉप चलेगी या नहीं चलेगी हाँ भाई बात तो सही है एक काम करूंगा को एक अच्छी सी ब्रैंड की फ्रेंचाइजी ले लूंगा तब मेरा धंदा पक्का अच्छा चलेगा बाई तुने वो कावच सुनी है परीबी में आटा गिला क्यों बाई क्या हो गया तुझे किसी भी अच्छी जी ब्रेंड की फ्रेंचाइजीज लेने के लिए लाखों और करोडों खर्च करने होगे और चल मान ले तुने फ्रेंचाइजी ले भी ली तो तुझे उसका इंवेंटरी मेंटेन करने के लिए भी पैसे चाहिए होगे और साथी में वर्किंग कैपिटल जैसे की स्टाफ की सैलेरी मेंटेनस का खर्चा और ऐसे बहुत सारे खर्चे है और इसके बात भी तुझे गैरैंटी है तेरा दंदा बढ़िया चलेगा भाई ये बिजनस करना कितना मुस्केला तुझे बिजनस करना है तो यूपोस दे डीजिटल मॉल खरीद ले यूपोस दे डीजिटल मॉल ये क्या है हाँ भाई यूपोस तू अपनी शॉप में बैटे बैटे लाखो करोडो प्रोडेक्ट सेल कर सकता है और उसके अलावा लोन्स, फ्लाइड बुकिंग, मेडिकल टेस्ट, इंस्यॉरंस, ट्रावल पैकेज ऐसी बहुत सारी चीज़े तुझे मिले और वो भी किसी बिना इन्वेंटरी पे खर्चा किये हुए क्या बात कर रहे हो भाई? हाँ भाई, और तू अपने कस्टमर को 2% से लेके 100% का कैश बेक भी दे सकता है और मैंने भी अभी एक विक पहले यूपोस खरीदा है, तो तू भी खरीद ले? भाई, अब मुझे भी यूपोस खरीदना है, अब सबका बिजनस है अपना बिजनस जी हाँ, बनाएं अपनी दुकान को अब हर चीज की दुकान और बेची अपनी कस्टमर को 20 करोर से भी जादा प्रोड़क्शन सर्विसेज थू ग्लोबिल गार्णर्स, यूपोस था डिजिनल मॉल, क्योंकि अब सबका बिजनस है अपना बिजनस जादा जानकारी के लिए कॉन्टाक करें अब ये शहर के खर्चे अब मुझे से नहीं हो रहा है, बस अब बहुत हो गया बबी पापा तो जैसे तैसे मेरी पढ़ाई के खर्चे उठा रहे हैं, लेकिन ये शहर का लाइफस्टाइल, ये पीजी का रहना, खाना, ट्रावलिंग, अब कैसे मैनेज करूं मैं, बहुत हो गया मैं सोच रही हूँ, वापस गाउँ चली जाओ, पापा का वहाँ पर एक छोटा सा शॉप है, सोच रही हूँ पर उनक्रा हाथ बटा लो क्या वाज तुम्हें मुड की हूँ वापर? क्या बताओ, इस बड़ से शहर में खर्चे नहीं उठाई जा रहे हैं मुझसे, और मेरी फामली का इंकम सोर्ड पी लिमिटेड है, और वो सारा मेरे पढ़ाई पी चल जाता है, तो मैं अब सोच रही हूँ कि मैं गाउँ वापस चली जाती हूँ, क्योंकि मैं अपने फाम अपने यूपास के आना, कुछ बेनिफिट हो आपको उसको? हाँ, यूपास एक डिजिटल मॉल है, जिसके थूँ तुम सब कुछ बेच सकते हो, पीन से लेके प्लेन तक, मेरी दुकान में यूपास के वज़े से फुटफॉल बढ़ गया है, इस लोकालिटी में सब लोग उनकी हर शॉपिंग के लिए मेरे पास ही आते है, एक तो सारे प्रदक्स है जो मेरे यहाँ मिल जाते हैं, और एक कैश्ट बेग जो कहीं नहीं मिलता, अब मेरी किराना की दुकान, electronics की दुकान, travel की दुकान, medical की दुकान और साथी में छोटा सा बalenक भी है, और इतना डाइ से अपना बिजनस साधा जानकारी के लिए कॉंटाट करें अरे मैंने तुसे किछ वाउचर्स ओर्डर करने बोला कि तुने कर दिया क्या है अरे बता है हमने तुसे सॉपिंग करना स्टाट किया है ना तब से ना में हर प्रोड़क पर एडिशनल कैस्पेट मिल रहे है यार मेरी फिनांशल कंडिशन कितनी वीग है निकिन जब से मैंने यूपास दा डिजिटल मॉल लिया है तब कुछ फ्राक्स से आ गया है जो भी इंकम मुझे यूपास से होता है उससे मैं अपने स्टाडी के खर्चे भी निकाल लेती हूँ और अब तो मुझे घर से पैसे भी नहीं मांगने पर तो उल्टा मैं अपने सामली को फाइनांशली सपोर्ट कर लेती हूँ दिन भर मेरे कॉलिज के स्टूड़न के इसमें चांजाक्शन हो जाते हैं कि मुझे उसका अच्छा कमिशन मिल जाता है और उन लोगों को कैश बैक और इस कैश बैक के अडवांटेज के वज़े से ही मेरा कस्टमर मेस भी इंक्रीज हो रहा है अब जब मुझे यूपास प इसना फाइदा हो रहा है तो मैं सोच परीफ पापा को भी यूपास के बारे में बता हूँ वैसे भी तापा का गाउं में एक छोटा सा दुकान है जो यूपास के वज़े से हर चीफ की दुकान बन सकती है पापा और कैसे हुआ ठीक हूँ बेटा और हमारी दुकान कैसे चल रही है क्या बता हूँ बेटा ठीक ठाक सब रहा है कुछ खास में अरे पापा पेंशन मत लो इस बार मैं आपके लिए कैसा गिफ्ट लाई हूँ जिसे हमारी सारी तखलीपे दोर हो जाएंगी और वो है आपको पता है यूवास दिजिटल मॉल से हम हर वो चीज बेच सकते हैं जुसे गाओवाले खरीदने के लिए शेहर जाते हैं अब हमारी छोटी सी दुकान हर चीज की दुकान बन सकती है अच्छा जैसे क्या-क्या चीज बेच सकते हैं जैसे कि पापा अगर किसी को फोन मे रचार्ज करवाना हो या किसी चीज का बिल पेमेंट करवाना हो बर्स का टिकेट बुकिंग ये सब को जब हमारे दुकान से पॉसिबल है अच्छा इतना सब कुछ जी पापा और यही नहीं हमारी दुकान एक छोटा सा बैंक भी बन सकता है जिससे लोग पैसे विज़वा और आपको इसका अच्छा खासा कमिशन मिल जाएगा और गाउवालों को कैश बैक तो आप किस चीज का इंतिजार कर रहे हैं आज ही बुक करें यूपॉस अडिजिनल मॉल और बेचिए 20 करोर से भी ज़्यादा प्रॉडक्स और सर्विसेज क्योंकि अब सब का बिजनस है अपना बिजनस साधा जनकारी के लिए कॉंटाक्ट करें